नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे कि आर्द्रा नक्षत्र के चार चरणों में चंद्रमा का क्या फल होगा। मित्रों, यदि आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा आर्द्रा नक्षत्र में बैठे हैं तो क्या फल होगा, आइए हम जान लेते हैं। मित्रों, यदि जन्म कुंडली में चंद्रमा आर्द्रा नक्षत्र के प्रथम चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति तेज स्वभाव का होता है। ऐसे लोग चिड़चिड़े और क्रोधी स्वभाव के होते हैं। इन लोगों को किसी भी बात पर क्षणिक क्रोध आता है, चिड़चिड़ापन आता है। ये लोग कठोर हृदयी होते हैं। कठोर हृदयी का मतलब है कि कठोर हृदय वाले होते हैं, कड़े दिल वाले होते हैं और जल्दी से किसी भी बात पर भावुक नहीं होते हैं, इमोशनल नहीं होते हैं। ये लोग बहुत सोच विचार करने वाले होते हैं, यानी कि मानसिक रूप से बहुत ज़्यादा तनाव और चिंताग्रस्त रहते हैं। ये लोग हमेशा मानसिक रूप से परेशान रहने वाले होते हैं, चिंताग्रस्त रहने वाले होते हैं। ये लोग खर्चीले स्वभाव के होते हैं, बहुत धन खर्च करने वाले होते हैं। कई बार इनका धन व्यर्थ में ही फिजूल के कामों में खर्च होता है, जिस कारण से इनको परेशानी भी होती है। ये लोग खुद ही अपना धन खर्च करते हैं और फिर बाद में चिंता भी करते हैं, परेशान होते हैं कि अरे बहुत ज़्यादा धन खर्च हो रहा, बहुत ज़्यादा पैसे खर्च हो गए। खुद से ही पैसे खर्च करते हैं, फिर बाद में खुद ही सोचते हैं कि अरे ज़्यादा खर्च हो गया। इन लोगों का खर्च करने का स्वभाव ही होता है, इसी कारण से इनके पैसे ज़्यादा बच नहीं पाते हैं। मित्रों, यदि आर्द्रा नक्षत्र के प्रथम चरण में चंद्रमा और मंगल एक साथ बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति कलाकार होता है, यानी कि गीत, संगीत अथवा कला आदि का अच्छा जानकार होता है। ऐसे लोग तत्व मीमांसक होते हैं, यानी कि मीमांसा शास्त्र के जानकार होते हैं, अथवा ये लोग मिट्टी या फिर चमड़े से संबंधित काम करने वाले होते हैं, यानी कि ये लोग कुम्हार होते हैं अथवा चमड़े के व्यापारी होते हैं। और यदि रेवती नक्षत्र में लग्न हो और आर्द्रा नक्षत्र में चंद्रमा और गुरु एक साथ बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति उच्च स्तरीय धनवान होता है, यानी कि ऐसे लोग अपनी मेहनत से और अपने कुटुंब के सहयोग से भी बड़े धनवान बनते हैं और ऐश्वर्यवान होते हैं।
मित्रों, यदि जन्म कुंडली में चंद्रमा आर्द्रा नक्षत्र के दूसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति बुद्धिमान होता है। ऐसे लोग यांत्रिक होते हैं। यांत्रिक का मतलब है कि यंत्रों के जानकार होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक सामान के, तकनीक के जानकार होते हैं। अथवा ये लोग बहुत सारी मशीनों के विषय में जानकारी रखने वाले होते हैं। नई नई मशीनों के विषय में ये बहुत अच्छे से जानते हैं। ये लोग मानसिक रूप से हमेशा चिंताग्रस्त और तनाव में रहते हैं। ये मानसिक रूप से हमेशा कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, परेशान रहते हैं। कई बार ये लोग बहुत लंबी लंबी प्लानिंग भी करते रहते हैं अपने मन में ही। ये लोग खर्चीले स्वभाव के होते हैं। इनका धन ज़्यादा खर्च होता है, इनका पैसा कई बार व्यर्थ में ही खर्च होता है, यानी कि फालतू के कामों में भी खर्च होता है। और इसी कारण से इनको धन की कमी भी महसूस होती रहती है, यानी कि इनका पैसा व्यर्थ में खर्च होता है, इस कारण से इनको ऐसा लगता है कि हमारे पास में पैसा है ही नहीं। लेकिन ये लोग धन कमाते भी रहते हैं। और यदि आर्द्रा नक्षत्र के दूसरे चरण में चंद्रमा और शुक्र एक साथ बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति गीत, संगीत अथवा कला आदि में रुचि रखने वाले होते हैं, यानी कि गीत, संगीत, कला आदि के रुचिवान होते हैं। अथवा ऐसे लोग विशिष्ट संगीतकार होते हैं, यानी कि गीत, संगीत, कला आदि में माहिर होते हैं, गीत, संगीत, कला आदि के अच्छे जानकार होते हैं। ऐसे लोग कई संगीत वाद्यों के वादक होते हैं। संगीत वाद्यों का मतलब है कि म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के वादक होते हैं, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाने वाले होते हैं और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाने में माहिर होते हैं, निपुण होते हैं। लेकिन ऐसे लोग थोड़े मंद स्वभाव के होते हैं। मंद स्वभाव का मतलब है कि थोड़े ढीले स्वभाव के, कोई भी काम बहुत धीरे धीरे करने वाले होते हैं, दीर्घसूत्री होते हैं, यानी कि एक घंटे का काम ये लोग चार घंटे में पूरा करते हैं, बहुत आराम आराम से काम करने वाले होते हैं। और इन लोगों को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होती हैं, विशेषकर ये लोग दमा रोग से अथवा कफ जनित रोगों से पीड़ित होते हैं। इन लोगों को दमा रोग हो सकता है अथवा श्वास से संबंधित परेशानी, श्वास लेने में दिक्कत अथवा श्वास की नली में कोई ना कोई परेशानी अथवा कफ जनित रोग इनको हो सकते हैं।
मित्रों, यदि जन्म कुंडली में चंद्रमा आर्द्रा नक्षत्र के तीसरे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति बुद्धिमान और विद्वान होगा। ऐसे लोग प्रसन्न चित्त, खुश मिजाजी होते हैं, यानी कि हमेशा प्रसन्न रहने वाले होते हैं। ये लोग वाकपटु होते हैं, बोलने में निपुण होते हैं, बोलने में माहिर होते हैं। ये लोग अच्छे वक्ता भी बन सकते हैं, यानी कि प्रवचनकर्ता या फिर स्पीकर, भाषण देने वाले। ये लोग अच्छा बोलते हैं और अपनी बातों को अच्छे ढंग से रखने वाले होते हैं। ये लोग खर्चीले स्वभाव के होते हैं और कई बार तो ये लोग अपना धन व्यर्थ में ही खर्च करने वाले होते हैं, यानी कि इनका पैसा कभी-कभी फालतू के कामों में भी खर्च होता है। इन लोगों को स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं होती हैं, यानी कि कोई ना कोई बीमारी से ये लोग पीड़ित भी रहते हैं, अथवा इन लोगों को छोटे-छोटे रोग लगातार होते रहते हैं, यानी कि छोटी-छोटी बीमारियां, सर्दी, जुकाम, खांसी, पेट दर्द, ऐसे छोटी-छोटी बीमारियां इनको लगातार होती रहती हैं, अथवा शरीर में कोई ना कोई परेशानी इनको बनी रहती है। विशेषकर इन लोगों को दुर्घटना का डर रहता है, यानी कि गाड़ी वाहन से अथवा किसी और भी प्रकार से इनके साथ में कोई ना कोई दुर्घटना हो सकती है, इस चीज़ का इनको डर बना रहता है। यदि आर्द्रा नक्षत्र के तीसरे चरण में चंद्रमा बैठे हों और लग्न रोहिणी नक्षत्र में हो तो ऐसा व्यक्ति ज़्यादा धन खर्च नहीं करता, ऐसा व्यक्ति धन का संचय करता है, यानी कि ऐसे लोग धन को बचा करके रखते हैं, पैसे को बचा करके रखते हैं। और यदि चंद्रमा आर्द्रा नक्षत्र के तीसरे चरण में हो और लग्न कृत्तिका या फिर रोहिणी नक्षत्र में हो तो ऐसे व्यक्ति के सहोदर भाई बंधु मस्तिष्क रोगी या फिर दिमागी विकृत होते हैं। सहोदर भाई का मतलब है कि एक ही उदर से जन्म लेने वाले, यानी कि एक ही माता से जन्म लेने वाले दो भाई या दो बहन, ऐसे लोगों के सगे भाई या फिर सगी बहन को मस्तिष्क रोग या फिर दिमाग से संबंधित कोई ना कोई परेशानी होती है, यानी कि दिमागी विकृत हो सकते हैं ऐसे लोगों के भाई बंधु।
मित्रों, यदि जन्म कुंडली में चंद्रमा आर्द्रा नक्षत्र के चौथे चरण में बैठे हों तो ऐसा व्यक्ति धार्मिक स्वभाव का होता है और ऐसे लोग ईश्वर भक्त होते हैं, भगवान में श्रद्धा रखने वाले होते हैं और ऐसे लोग सन्मार्ग पर चल करके धनवान बनते हैं। और यदि ये लोग सन्मार्ग पर चलेंगे तो निश्चित रूप से इनको बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति होती है। लेकिन ये लोग बहुत खर्चीले स्वभाव के होते हैं, इनका धन व्यर्थ में खर्च होता है और कई बार ये लोग फालतू के कामों में धन खर्च करते हैं और फिर बाद में पश्चाताप करते हैं, यानी कि खुद ही व्यर्थ के कामों में, फालतू के कामों में धन खर्च कर देते हैं, पैसा खर्च कर देते हैं और फिर बाद में पश्चाताप करते हैं कि अरे ज़्यादा खर्च हो गया। ये लोग दूषित शिक्षा प्राप्त करने वाले होते हैं। दूषित शिक्षा का मतलब है कि ऐसी शिक्षा, ऐसी पढ़ाई जो कि इनको सही रास्ते पर नहीं ले जाती है अथवा इनकी पढ़ाई बीच में ही रुक जाती है, इनकी पढ़ाई में रुकावटें आती हैं अथवा इन लोगों को अपनी पढ़ाई का लाभ नहीं मिल पाता है, यानी कि ये लोग पढ़ाई कुछ और करते हैं और काम कुछ और करते हैं। ये लोग बोलने में निपुण होते हैं, वाक्पटु होते हैं, ये लोग अच्छे वक्ता बन सकते हैं और ये लोग अपनी बातों को बहुत अच्छे ढंग से रखने वाले होते हैं। ये लोग बोलने में माहिर होते हैं, लेकिन इन लोगों के अपने माता-पिता से अथवा अपने परिवार के बड़े लोगों से मतभेद होते हैं और विचारों में मतभेद के कारण इनको अपने परिवार का सुख भी नहीं मिल पाता है। यानी कि इनके अपने माता-पिता से मतभेद होते हैं अथवा अपने परिवार के किसी बड़े व्यक्ति से इनके मतभेद होते हैं, इस कारण से इनको अपने परिवार का सुख सहयोग नहीं मिल पाता है। अथवा ये लोग पढ़ाई करने के लिए अथवा नौकरी या फिर व्यापार करने के लिए अपने घर से दूर चले जाते हैं, इस कारण से भी इनको अपने परिवार का सुख सहयोग नहीं मिल पाता है। आर्द्रा नक्षत्र के चौथे चरण में चंद्रमा बैठे हों तो ऐसे व्यक्ति ज़्यादातर अपनी पत्नी से निम्न श्रेणी में होते हैं। निम्न श्रेणी का मतलब है कि अपनी पत्नी से छोटे स्तर पर, छोटे पद पर काम करने वाले होते हैं।
और इस बात का पश्चाताप इनकी पत्नी को शादी के बाद होता है, यानी कि शादी के बाद इनकी पत्नी इस चीज़ का पश्चाताप भी करती है। अथवा कभी-कभी पति पत्नी दोनों एक ही विभाग में यानी कि एक ही जगह पर अलग-अलग पदों पर कार्यरत होते हैं और उसमें इनकी पत्नी ऊंचे स्तर पर काम करती है और ये खुद नीचे यानी कि छोटे पद पर काम करने वाले होते हैं। और इस चीज़ का पश्चाताप इनकी पत्नी को हमेशा शादी के बाद होता रहता है।